दोस्तों स्वागत हमारे इस यूटूब चैनल लर्निंग सपोर्ट भाई जासे हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें तो आज किस वीडियो में बात करेंगे कभी कभी सिंटेंस में को कहना होता है लेकिन वेकिन कुछ नहीं जिसे कभी किसी को हम जीत करते रहते किसी चीज के लिए कि लेकिन वेकिन कुछ नहीं तुम्हें सच बोलना पड़ेगा बहुत सरा सिंटेंस का मारे पास एक्जामपल हो सकता है उस तरह के सिंटेंस में हम लोग लेकिन वेकिन कुछ नहीं के लिए हम लोग no ifs no ifs and buts का तुम जूट बोल रहे हो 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 तुम जूट लोग no ifs and buts का यूज़ करेंगे, यहां लेकिन वेकिन कुछ नहीं के लिए। चलिए sentence को translate करते हैं No ifs and buts लेकिन वेकिन कुछ नहीं, तुम जूट बोल रहा हो। तो यह देख सकते हैं present का continuous sentence है तो you are telling a lie लेकिन वेकिन कुछ नहीं तुम जूट बोल लाए हो तो चलिए एक और sentence का example देख लेते हैं तो example number two अगर ऐसा हमें sentence में कहना हो करी कि लेकिन वेकिन कुछ नहीं तुम्हें मेरे साथ चलना परेगा लेकिन वेकिन कुछ नहीं लेकिन वेकिन कुछ नहीं तुम्हें मेरे साथ चलना परेगा तुम्हें मेरे साथ चलना परेगा तुम्हें मेरे साथ चलना परेगा तो देखिए इस तरह के sentence को हम लोग कैसे translate करेंगे translate करेंगे तो just वहाँ पर basic आपको यह याद रखना है कि लेकिन वेकिन कुछ नहीं के लिए हमको no ifs and buts का यूज़ करना है sentence ले तो चलिए इस sentence को translate करेंगे तो no ifs and buts यह लेकिन वेकिन कुछ नहीं तुम्हें मेरे साथ चलना परेगा तो you will have to you will have to come with me you will have to come with me you will have to come with me तुम्हें मेरे साथ चलना परेगा तो इस तरह से आप easily इस तरह का sentence का आप translate कर लेंगे just आपको basic आपको क्या याद रखना है कि लेकिन वेकिन कुछ नहीं के लिए कभी भी हमको ऐसा कहना हो sentence में तो इस तरह का sentence में हम लोग no ifs and buts का use करके sentence को easily translate कर लेंगे तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ में होगा और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe और वीडियो को लाइक ज़रूर करें thanks for watching this video